मध्यप्रदेश में चुनावी साल में बाबा भी अप्रोक्ष रूप से राजनीती में सक्रिय नजर आ रहे हैं इसी कड़ी में प्रदेश कॉंग्रेस दफ्तर के सामने मिर्ची बाबा धरने पर बैठ गए धरने पर बैठने से पहले उन्होंने मंत्रो चार के साथ अपना मुंडन करवाया मुंडन करवाते वक्त मिर्ची बाबा के आँखों में कथित आंसु भी नजर आये बता दे कि दो दिन पहले ही रेप के मामले में मिर्ची बाबा दोश मुक्त किये गए थे तल्मिर्ची बाबा ने बाबा महाकाल के दर पर हंगामा किया बताया जा रहा है कि वहाँ के पंडितों ने उन्हें गर्ब ग्रहें में प्रवेश करने से मना कर दिया था इससे नाराज होके उन्होंने बाबा महाकाल के सामने जोर जोर से मुख्य मंत्री को बदलने की प्राथना की तूने जो घुटाने किये हैं तूने मद्प्रदेश को घोकला किया है तूने अधिकारियों के टांस पर पैसा ले करके किया है और एक संत पर जब तेरी छाती ठंडी नहीं होई तो तूने प्रसाशन का दुरुप्योग किया सासन का दुरुप्योग किया एक सन्यासी पर इस प्रकार का आरोप लगता है तो पूरे भारत वरस की मीडिया मैन पेज पर छापके कहती है कि मिर्ची पावा बलातकारी है आज भारत वरस के मीडिया को कहना चाहता हूँ कि मैं निर्दोस थावित हुगा हूँ इसका जबाद को देगा इस तरीके से सादूों को फसाया जा रहा है यह भारत का अप्मान है यह राश्ट का अप्मान है और ये देश का अप्मान है जो देश का अप्मान बरतमान मुखमंतरी सिवरा सिंग चोहन कर रहा है पीसे कीशे के सामने मुंडन नहीं कराया, पीसीसी के सामने इसलिए कराया, यह मेरा घर है, यह मेरा द्वार है, जिस कमलनात ने संतों को पट्टे दिये, जिस कमलनात ने गव माता के लिए एक हजार गव सालाय बनाई, जिस कमलनात ने हमेशा संतों से देश भावना नहीं की संतों के प्रत इस प्रकार की राजनीटी नहीं केवी जो आज ये 20 साल का तप इस पाखंडी सिवराज के कारण इस ढोंगी सिवराज के कारण इस नोटंकी वाज सिवराज के कारण मेरे 20 साल का तप सब मैंने यहां बाल दे दिये हैं और घूशना करता हूँ कि सिवराज मद्द प्रदेश में जनता की अदालत लगेगी जो तुम्हें जबाब देगी और इस सत्ता से बेहीन कर देगी इस सत्ता पे बिलकुल कॉंग्रेस के लिए परचार करूंगा कमलनात के लिए घर घर जाओंगा बोट मांगूँगा जय हिंद जय भारत कि अधर कि अधर कि अधर कि अधर के अच्छी बात कहते हैं आप यह बात आज सिवराज से पूझिए कि मद्द प्रदेश में जहतर के मामलें में कितने लोग बेगुना पहते हैं पूझिए लेकिन मीडिया में तागत नहीं है इसलिए नहीं है विजय वरगी मंच से काएगा रहे कुट्थे हो सांत हो जाओ भावा से पूछने की तो तुमारी हिम्मत है अरे कोंग्रेसी सपोर्ट चाप कोंग्रेस की बात कर रहे हैं कि कोंग्रेस ने इतना बड़ा इतना बड़ा चिंतन किया जो ह पर जगए कहा कि नियाले फैसला देगा वह मंजूर है और आज उसे माना है नियाले ने हमको बाइजित बरी किया है हम नियाले का सम्वान करते हैं कि महाकाल में इसलिए प्रिवेस नहीं दिया जाता है कि लोगों को मालुम है कि महत्मा पे कॉंगरेश की सील लगी है महत्मा कॉंग्रेस का है अब जब उन्होंने मानी लिया है कि महत्मा कॉंग्रेस का है तो बैराग्या ना निकाल डरा था ना आज डरा था ना कभी डरेगा मैं इस वात को फिर कहता हूँ सिवरा सिंग चोहान तुमने और तुम्हारी पत्नी ने जो मद्ध प्रदेश में घुटाला किया है उसका उजागर मैं कोट में करूँगा कोट में सावित करूँगा जय हिंद जय भारत